Very warm good morning students मैं Preeti Sharma, बेटे आपकी हिंदी सब्जेक्ट टीचर। आज हम आपका पाठ बारह पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है मज़ेदार कबड्डी। बेटे, इसके मैंने आपको कठिन शब्द करवाए थे, ठीक है? और कठिन शब्द, और मैंने इसका पाठ का सार एक पेज सुलेख आपको करने को दिया था। आशा करती हूँ आप सभी ने वो वर्क कर लिया होगा, और इसके मैंने कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर भी आपको करने को दिए थे। तो ये सब कार्य आपने कर लिया होगा, है ना? और जिस भी बच्चे ने नहीं किया है वो इसे कंप्लीट कर लेना, पूरा कर लेना। बेटे, आज हम इसका चैप्टर को पढ़ेंगे। इस पाठ में मैंने आपको जैसे कि बताया था कि इसमें कबड्डी खेल के विषय में जानकारी प्रदान की गई है। तो कब इस, देखते हैं इस पाठ में क्या है। कबड्डी कबड्डी कबड्डी, पकड़ो पकड़ो, आउट आउट, है ना? टीना आउट, चल गीता, अब तू कबड्डी देने जा। उच्च प्राथमिक विद्यालय के सामने कबड्डी के अभ्यास का दृश्य। शारीरिक शिक्षक खेल प्रतियोगिता हेतु छात्र छात्राओं को अभ्यास करवाते हुए, मतलब जो शारीरिक शिक्षक है वो अभ्यास करवा रहा है, वो कबड्डी कबड्डी पकड़ो पकड़ो आउट आउट, इस तरह की बातें वो बच्चे बोल रहे हैं। खेल खेलते हैं तो क्या बोलते हैं, कबड्डी कबड्डी, फिर वो सामने वाले क्या बोलते हैं उसको, पकड़ो पकड़ो, तो इस तरह की आवाज़ उनमें आ रही है। शारीरिक शिक्षक पी पी मतलब सीटी, व्हीसल मतलब होता है सीटी बजाते हुए, चलो बच्चों अब कुछ समय अभ्यास के बजाय विश्राम होगा, मतलब अब थोड़ी देर का बीच में विश्राम होगा, चलो चलो सभी इस पेड़ की छाया में बैठ जाओ, तो वो सभी को पेड़ की छाया में बिठाते हैं। आज मैं आपको कबड्डी के खेल की मज़ेदार जानकारी दूंगा। थोड़ी सी वो प्रैक्टिस करवाता है बच्चों को, उसके बाद उस खेल के बारे में मज़ेदार जानकारी देते हैं। क्या सब सुनोगे? तो हाँ गुरु, बच्चे सभी एक साथ बोलते हैं, हाँ गुरुजी, सब बच्चे एक साथ चिल्ला उठे, बड़ा मज़ा आएगा कि आप हमें कबड्डी के बारे में विशेष जानकारी देंगे तो उसे सुनकर हमें बहुत अच्छा लगेगा। तो एक स्टूडेंट है जिसका नाम है मांगीलाल, ठीक है, तो वो बोलता है गुरुजी देखो इस मोहन ने मेरा निक्कर फाड़ दिया। मतलब वो बोलता है कि देखो इस जो मोहन है दूसरा स्टूडेंट, उसने कबड्डी खेलते हुए खींच के हाथ में कोई कपड़ा आ जाता है तो वो फट जाता है ना खेल खेल में, तो उस तरह से उसने मेरा निक्कर फाड़ दिया। तो मोहन बोलता है और गुरुजी तब मांगीलाल ने मेरा गला पकड़ लिया था। जैसे दो बच्चे आपस में लड़ाई कर लेते हैं तो बोलते हैं ना मैम ये इसने मेरे साथ ऐसे किया, इसने मेरे साथ, तो उसी तरह की बातें उन दोनों में हो रही थी। तो शारीरिक शिक्षक हंसते हुए कहते हैं देखो भाई लड़ाई बंद करो, मतलब झगड़ा मत करो, वैसे भी कबड्डी में गला, बाल, गला, नेकर या बनियान पकड़ना फाउल है। मतलब किसी भी तरह का कोई कपड़ा अगर हम पकड़ लेते हैं तो फाउल माना जाता है। टीना बोलती है, यह फाउल क्या होता है? फिर एक स्टूडेंट होती है टीना, वो पूछती है, फाउल क्या होता है सर? तो शारीरिक शिक्षक उसे समझाते हुए कहते हैं, मैच के दौरान गलत खेल अथवा नियम टूटने पर रेफरी फाउल का इशारा करता है। अगर कोई गलत तरीके से खेल खेलता है या कोई खेल के नियम को तोड़ता है तो उसे फाउल माना जाता है। फिर सकीना कहती है, गुरुजी, यह रेफरी कौन होता है होता है? तो शारीरिक शिक्षक उसे समझाते हुए कहते हैं, मैच खिलाने वाले रेफरी, एम्पायर, निर्णायक आदि कहलाते हैं। तो रेफरी, एम्पायर, निर्णायक एक ही बात है, ये इनके अलग अलग नाम हैं। गीता बोलती है हाँ अब समझी, इनके गले में लाल काली व्हीसल भी लटकी होती है। मतलब जो निर्णायक होता है उसके गले में लाल रंग की या काले रंग की सीटी भी लटकी हुई होती है। मोहन बोलता है, और वो ऐसे बजाते भी हैं, मुँह से सीटी बजाते हुए। फिर वो हँसी मज़ाक में मुँह से सीटी बजाता है कि उसे इस इस तरह से व्हीसल को बजाते हैं। तो इस पर सभी बच्चे एक साथ ठहाका लगाते हैं, मतलब हंसने लग जाते हैं। सलीम कहता है, गुरुजी कबड्डी कबड्डी का उच्चारण तो बिना सांस तोड़े होता है ना, मतलब बीच में सांस टूटनी नहीं चाहिए कबड्डी का उच्चारण करते समय। तो जसबीर बोलता है, और कबड्डी के दौरान बीच में सांस टूटी तो आउट। तो शारीरिक शिक्षक बोलते हैं, अरे वाह, अब तो आप बहुत कुछ जान चुके हो, मतलब इस खेल के बारे में तुम्हें बहुत सारी बातें पता चल गई हैं। तो फिर गोपाल बोलता है, कबड्डी में क्या थप्पड़ भी लगा सकते हैं? सब जोरदार ठहाका लगाते हैं, मतलब हँसते हैं कि कबड्डी में कोई थप्पड़ भी लगा सकते हैं। तो शारीरिक शिक्षक बोलते हैं, अरे भाई अभी बताया ना, घूसा, थप्पड़ आदि गंभीर फाउल होता है। गंभीर मतलब बहुत ज़्यादा खतरनाक फाउल माना जाता है। वैसे भी कबड्डी का खेल प्यार, शिष्टाचार, राष्ट्रीयता, अनुशासन, एकता, समानता आदि गुणों से भरा होता है। तो इसीलिए कभी भी खेल खेल में तो हम खेल खेल क्यों खेलते हैं? ताकि हम एक जोन में यूनिटी हो, ग्रुप में ना समानता हो, एकता की भावना हो, तो और आपस में प्यार अनुशासन बढ़े, ना कि किसी की दुश्मनी थोड़ा ना, लड़ाई झगड़े करने के लिए थोड़ा ना हम खेल खेलते हैं। तो इसीलिए कोई भी थप्पड़ या मारपीट मारना का काम होना गंभीर फाउल माना जाता है। तो गौरव कहता है, कबड्डी खेलने से और क्या-क्या लाभ होता है? तो शारीरिक शिक्षक उसे समझाते हैं, अति सुंदर प्रश्न कि तुमने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। स्वस्थ व सुगठित शरीर, तेज दिमाग, प्रसन्न मन, देश के लिए खेलने की लालसा आदि लाभ ही लाभ हैं।
बेटे इसको अंडरलाइन कर लो और यहाँ इसको कबड्डी खेल में प्यार, शिष्टाचार, ये लाइन भी ऊपर की शारीरिक शिक्षक की दोनों अंडरलाइन कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है। सिद्धार्थ बोलता है, कबड्डी देने वाले और उन्हें पकड़ने वाले को क्या कहते हैं? जो कबड्डी देने जाता है, पकड़ता है, उसे क्या कहते हैं? तो शारीरिक शिक्षक उसे समझाते हैं, शाबाश, कबड्डी कबड्डी का उच्चारण करते हुए विपक्षी पाले में जाने वाले खिलाड़ी को रेडर और पकड़ने वाले को केचर कहते हैं कि जो दाम देने जाता है या रेड देने जाता है उसे क्या कहते हैं? रेडर कहते हैं और पकड़ने वाले को कैचर कहते हैं। कैच करना मतलब पकड़ना और वो दूसरे के पाले में जाने को क्या कहते हैं? देने वाले को रेडर कहते हैं। तो लालू राम एक स्टूडेंट है, वो बोलता है, गुरुजी गुरुजी, यह पाला क्या होता है? तो शारीरिक शिक्षक उसे समझाते हैं, आयु वर्ग आदि के नियम अनुसार कबड्डी का मैदान, कबड्डी कोर्ट जो होता है, कबड्डी का मैदान होता है, जिसे हम लोग पाला भी कहते हैं। कबड्डी कोर्ट, कबड्डी का मैदान या पाला भी उसी ही कहते हैं। इसकी लंबाई ग्यारह, इसकी लंबाई ग्यारह मीटर व चौड़ाई आठ मीटर होती है। जसबीर कहते हैं, इसको अंडरलाइन कर लीजिए बेटे। जसबीर बोलते हैं, क्या यह खेल दिन भर खेला जा सकता है? शारीरिक शिक्षक बोलते हैं, नहीं, नियम अनुसार हर खेल का समय निर्धारित होता है ना, एक टाइम निर्धारित होता है, फिक्स होता है, निर्धारित मतलब फिक्स होना। आपके वर्ग की कबड्डी में पंद्रह पंद्रह मिनट की दो पारियाँ होती हैं, वह बीच में पाँच मिनट का अंतराल होता है, अंतराल मतलब ब्रेक होता है। प्रत्येक टीम में सात सात खिलाड़ी खेलते हैं। सकीना बोलती है, गुरुजी बड़ा अच्छा लग रहा है, और भी आवश्यक जानकारी बताइए ना, इस खेल से संबंधित कोई और इम्पोर्टेंट जानकारी है तो वो भी हमें बताओ। तो शारीरिक शिक्षक कहते हैं, अवश्य, आप जैसे विद्यार्थी सबको प्रिय होते हैं, जिनमें जानने की इच्छा होती है और इतने सारे क्वेश्चंस वो पूछते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट्स हर शिक्षक को अच्छे होते हैं, लगते हैं, प्रिय लगते हैं, जिनमें ज़्यादा सीखने की लालसा हो, वह अनुशासित और मेहनती हो। और आप और प्रश्न करो मैं बताऊंगा, मतलब इसी से खेल से संबंधित और भी जो भी आपको जानने की इच्छा है वो उस तरह के क्वेश्चंस आप मुझसे कीजिए। तो गीता बोलती है, कबड्डी के अंक कैसे मिलते हैं? तो शारीरिक शिक्षक कहते हैं, रेडर जितने खिलाड़ियों को छूकर वापस सुरक्षित अपने कोर्ट में चला जाता है उतने अंक या रेडर पकड़ा जाए तो एक अंक। इस प्रकार विभिन्न नियमों के अंतर्गत टीमों को अंक मिलते हैं। अंत में समय पूरा होने पर ज़्यादा अंक प्राप्त करने वाली टीम को विजेता घोषित किया जाता है। जो व्यक्ति दाम देने जा रहा है तो जितने इसमें खिलाड़ियों को वो छूकर वापस आएगा उसको उतने ही अंक मिलते हैं। और रेडर अगर पकड़ा जाता है, सामने वाली टीम अगर रेडर को पकड़ लेती है तो उनको एक अंक मिलता है। तो इस तरह से, और अगर ज़्यादा टाइम से जिसका अपने टाइम पूरा होने पर जिसके भी ज़्यादा अंक होते हैं, वही टीम विजेता घोषित होती है। तो गौरव बोलता है, क्या हमारे देश में भी कोई कबड्डी की टीम है? तो शारीरिक शिक्षक उसे बताते हैं, बिल्कुल, अब तक हमारा देश भारत पूरे एशिया महाद्वीप का कबड्डी चैंपियन है। यह गौरव की बात है। गौरव की बात मतलब हमारे लिए मतलब घमंड करने वाली, अभिमान करने वाली बात है। सलीम बोलते हैं, क्या हमें पढ़ाई की तरह खेलों में भी सदैव मदद व प्रोत्साहन मिलेगा? मतलब हमें खेल से भी कोई पढ़ाई में कोई मदद या प्रोत्साहन मिलेगी? तो शारीरिक शिक्षक बोलते हैं, अवश्य अवश्य, कबड्डी ही नहीं वरन हर खेल आप खेल सकते हैं, जैसे फुटबॉल, हॉकी, कुश्ती, खो खो, बैडमिंटन और वॉलीबॉल, बास्केटबॉल आदि जो भी खेल खेलते हैं तो उसमें हमें पढ़ाई में भी वो मिलती है, मदद मिलती है। मांगीलाल बोलता है, वाह गुरुजी, अब तो नियम के साथ खेलने में आनंद बढ़ जाएगा। खेलने में मतलब अगर हम नियम के अनुसार खेलेंगे तो और भी खेलने में ज़्यादा मज़ा आएगा। तो शारीरिक शिक्षक कहते हैं हाँ, खेल को भी पढ़ाई की तरह पूरी मेहनत, लगन व एकाग्रता से खेलना चाहिए। एकाग्रता के लिए मैं आपको दो पंक्तियाँ सुनाता हूँ। तो वो पंक्तियाँ सुनाते हुए कहते हैं, खेलो तो इतना खेलो कि खेल पढ़ाई बन जाए। मतलब खेल अगर खेलना है तो इस तरह से खेलो कि खेल को पढ़ाई की तरह सिंसियर होकर खेलो, और पढ़ो तो इतना पढ़ो कि पढ़ाई खेल बन जाए। ठीक है, कि पढ़ाई को इस तरह से पढ़ाई करो कि पढ़ाई आपको खेल के समान इंटरेस्टिंग और मज़ेदार लगे। बच्चों द्वारा जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट होती है कि सभी बच्चे जोर से तालियां बजाते हैं। अब बेटे इसके प्रश्नोत्तर देखिए, इसमें सोचो और बताओ, ये आपके मौखिक प्रश्न है। इसमें पहला है, कबड्डी के खेल की मज़ेदार जानकारी कौन दे रहे थे? तो कबड्डी के खेल की मज़ेदार जानकारी शारीरिक शिक्षक दे रहे थे। इसका आंसर आपको इस तरह से लिखना है। ठीक है, कबड्डी खेलने के मैदान को हम किस नाम से जानते हैं? इसका उत्तर सुनिए, कबड्डी खेलने के मैदान को हम कबड्डी कोर्ट या पाला के नाम से जानते हैं। प्रश्न तीन है आपका, लेखक ने कबड्डी खेल में कौन से गुण बताए? लेखक ने कबड्डी खेल में प्यार, शिष्टाचार, राष्ट्रीयता, अनुशासन, एकता, समानता आदि गुण बताए। प्रश्न एक है आपका, सही उत्तर का क्रमाक्षर छांटकर कोष्टक में लिखें। भारत कबड्डी में कौन से महाद्वीप का चैंपियन है? तो यहाँ पे आएगा एशिया महाद्वीप के चैंपियन हैं। कबड्डी के लाभ होते हैं उत्तम स्वास्थ्य, सुगठित शरीर, मानवीय गुण तो इसमें आएगा उपयुक्त सभी। सही व गलत का निशान लगाइए। कबड्डी में पकड़ने वाले को कैचर कहते हैं, सही। कबड्डी देने वाले को रेडर कहते, कहा जाता है, सही। खेलते समय एक दल में आठ खिलाड़ी होते हैं, गलत कितने होते हैं? सात खिलाड़ी होते हैं। भारत कबड्डी में एशियन चैंपियन है, सही। प्रश्न तीन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, नियमों के साथ खेलने से आनंद बढ़ जाएगा। खेलो तो इतना खेलो कि खेल पढ़ाई बन जाए। प्रतियोगिता में मैच कराने वाले को निर्णायक कहा जाता है। प्रश्न चार है आपका, कबड्डी कोर्ट की लंबाई एवं चौड़ाई कितनी होती है? इसका उत्तर देखिए, कबड्डी कोर्ट की लंबाई 11 मीटर व चौड़ाई 8 मीटर होती है। कबड्डी खेल के मुख्य लाभ लिखिए। कबड्डी खेल से शरीर स्वस्थ व सुगठित रहता है, दिमाग तेज व प्रसन्न रहता है और देश के लिए खेलने की लालसा जागृत होती है। खेल को कैसे खेलना चाहिए? खेल को पूरी मेहनत, लगन और एकाग्रता से खेलना चाहिए। ये आपका प्रश्न तीन आपके मौखिक प्रश्न का है बेटे, जो मैंने आपको पीछे बोलकर बताया था, आप देखकर लिख सकते हैं। बाकी दोनों प्रश्नों के आंसर एक लाइन के एक शब्द के हैं, तो आप खुद करेंगे, मैंने आपको बता दिया है बोलकर। प्रश्न सात है आपका, इनके बारे में क्या समझे? रेडर किसे कहते हैं? रेडर होता है पकड़ने वाला खिलाड़ी, जिसको हम पकड़ते हैं वो रेडर कहलाता है। कैचर पकड़ने, रेडर कबड्डी देने वाला खिलाड़ी, कैचर पकड़ने वाला खिलाड़ी, निर्णायक खेल खिलाने वाला, कबड्डी कोर्ट होता है कबड्डी का मैदान। ठीक है, भाषा की बात का पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखें। ज़्यादा, कम, सरल, जटिल, दंड, पुरस्कार। सु प्लस घटित मिलाकर सुगठित बना है, यहाँ सु शब्दांश का प्रयोग हुआ है। आप भी सुशब्दांश जोड़कर नए शब्द बनाएँ। तो यहाँ पे मैंने आपको लिख के दिया है सुयस, सुरम्य, सुबोध, सुमति, सुशील, सुमार्ग। तो इस तरह से आप ये अपने इस पाठ के प्रश्न उत्तर करेंगे पूरे। ये चैप्टर आपका हो गया है। इसके मौखिक और लिखित प्रश्न आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। अन्य प्रश्नोत्तर और पहले पिछले वीडियो का दिया हुआ कार्य आप अपना करेंगे। पाठ बारह को आपको अच्छे से लर्न करना है, ठीक है। और एक काम और सुनिए, क्योंकि अब इसके बाद आपके तीन दिन कोई वीडियो नहीं आएगी, तो आपको पाठ इससे आगे आपकी खो खो की एक कविता है वो आपको लर्न करनी है, और किताबें नामक कविता पाठ तेरह की कविता आपको लर्न करनी है, ठीक है बेटे। अगले वीडियो में हम फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय बेटे। इससे पहले आप एक बार ये भी ध्यान रख लीजिए कि आपको ये जो मैंने आपको बारह चैप्टर पढ़ा दिए हैं एक से बारह, उसको आप साथ के साथ लर्न करते हुए चलेंगे, क्योंकि अब आपके जो एग्ज़ाम हैं वो आने वाले हैं, तो इसलिए आपको जो भी पाठ पढ़ाए जा रहे हैं, जो भी पढ़ाया जा रहा है, उसको सिंसियरली से याद करेंगे और अपना होमवर्क टाइम पे कंप्लीट करके रखेंगे, ठीक है बेटे। Bye bye, have a nice day.